जय माता दी, जय Shri Krishna, Radhe Radhe. Welcome to my channel friends. तो आज है लास्ट दिन प्राण प्रतिष्ठा का। आज भगवान का शाही स्नान होगा, श्रृंगार होगा और आप देख सकते हैं कि सारा सामान मैंने एकत्र कर लिया है। आरती की थाली तैयार कर ली है, स्नान के लिए पंचामृत रख लिया है। ये आरती की है, इसमें आरती होगी और ये भगवान के लिए फूल हैं जो पूजन होगा। ये दीपक है आरती के लिए, फल हैं प्रसाद के लिए और ये सब अब पूजन होगा। तो सबसे पहले हम मन का शुद्धि करेंगे, क्रिया शुद्धि करेंगे, कुल शुद्धि करेंगे, शरीर शुद्धि करेंगे और वाक्य शुद्धि करेंगे। हमसे कोई भूल ना हो जाए अपने लड्डू गोपाल की सेवा में, तो हम उनसे प्रार्थना करेंगे और उनसे आज्ञा लेंगे कि हम ये जो सब करने जा रहे हैं उसमें आप हमारा साथ दें, हमसे कोई भूल चूक ना हो। तो सबसे पहले मैंने आचमन किया है। आचमन की विधि मैंने आपको पहले बता दी थी। गणेश पूजन किया है, कलश पूजन किया है, दीप पूजन किया है और नवग्रह पूजन किया है। और प्रभु का स्थान सिंहासन भी लगा दिया है चौकी पर, जहां प्रभु स्नान और श्रृंगार के बाद स्थापित होंगे। तो आप देख सकते हैं कि लड्डू गोपाल को निकाल लिया है। जो ये मेवा का प्रसाद है, ये प्रसाद बढ़ जाएगा सब में। अब मैं भगवान को निकालने के बाद एक पात्र में रखा है। पात्र में रखने के बाद हम सबसे पहले उनके चरण धोएंगे, जल से शुद्धिकरण करेंगे। और ये गंगा जल है, तो गंगा जल से शुद्धिकरण करने के लिए मैंने कुछ घास ली है। आप चाहें दूब घास ले सकते हैं, आप चाहें तो फूल ले सकते हैं, फूल से करा सकते हैं, चम्मच में पानी लेकर करा सकते हैं, जैसे भी आप कराना चाहें। और इसमें ना छोटी छोटी बातों में परेशान मत हुआ कीजिए कि हमारे पास ये नहीं है तो हमारी पूजा पूरी नहीं हो पाएगी। मैंने पहले ही बताया, भगवान तो भाव के भूखे हैं। लड्डू गोपाल कोई भी भगवान है तो वो ये नहीं कहते कि कुछ घास ही आपके पास होनी चाहिए वरना आपकी पूजा नहीं होगी। आप पुष्प से भी करा सकते हैं। तो जो श्रेष्ठ पुरुष होते हैं वो जो आचरण करते हैं दूसरे लोगों के प्रति, इस तरह का भाव रखते हैं और अपनी पूजा पाठ करते हैं अपने देव के प्रति, तो उनका मन शुद्ध हो जाता है। मन शुद्ध से ही प्रभु हमेशा हम लोगों से नाराज़ नहीं होते, खुश रहते हैं, प्रसन्न रहते हैं और हमारे भाव उन प्रभु में आ जाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो हम मूर्ति मंदिरों में स्थापित करते हैं, उनकी जो क्रियाएं होती हैं वो भगवान जी मंदिर में ही रहते हैं, वहाँ से कभी उठकर नहीं जाते हैं, तो वो जगह ही प्रभु की हो जाती है। तो उनको उस तरह से प्राण प्रतिष्ठा होती है। और जो हम घर में करते हैं अपने भगवान को, मान लो हमने वो घर बाद में बेच दिया, हम कहीं दूसरे घर में चले गए, तो अपने भगवान जी को फिर वहाँ ले जाते हैं, फिर कथा वगैरह कराते हैं, हवन कराते हैं। तो इस तरह से हम प्राण प्रतिष्ठा जो करते हैं तो ये अचल विधि से करते हैं हम। ये चल विधि से करते हैं, सॉरी अचल विधि से नहीं करते, चल विधि से करते हैं, यानी कि हम अपने भगवान जी को कहीं भी ले जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कच्चे दूध से भगवान का स्नान कराया है। कच्चे दूध के बाद हमने भगवान जी को दही से कराया है और दही के बाद हम अब शहद से भगवान जी का स्नान करा रहे हैं। तो इस तरह से पंचामृत से मैं स्नान कराऊंगी। पंचामृत में मैंने पांच चीज़ें ली हैं, कच्चा दूध, दही, शहद, गंगा जल और हमने लिया है भगवान जी के पीला चंदन। जैसे आ, मैं शिव जी भगवान की करती हूँ पूजा, इस तरह से माता रानी की करती हूँ तो हम बूरा ले लेते हैं, शक्कर जिसे कहते हैं, लेकिन लड्डू गोपाल के लिए मैंने चंदन लिया है, पीला चंदन। तो ये देखिए पंचामृत में स्नान कराने के बाद अब भगवान जी का जल, शुद्ध जल से स्नान होगा। पट्टी अभी नहीं खोलेंगे, पट्टी हम बाद में खोलेंगे जब भगवान जी का श्रृंगार कराएंगे। तो प्रभु का इस तरह से मैंने अब आपको बताया कि अपने हृदय में धारण कर लीजिए, अपने भगवान को अपने हृदय में धारण करके अपने हृदय के सिंहासन पर विराजना है हमें, तो हमें पूरा प्रेम दिखाना होगा। लाडले बहुत कोमल हैं, इनको बहुत कोमलता के साथ आप स्नान कराएं, उंगलियों से स्नान कराएं। आपके नेल्स बड़े नहीं होने चाहिए, अगर आपके नेल्स ज़्यादा बड़े हैं तो कहीं लाडले को चुभ ना जाए, इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आपको बहुत सारी अंगूठियाँ नहीं पहननी हैं, कुछ इस तरह का नहीं करना है जो भगवान जी को कहीं लग ना जाए, क्योंकि ये बहुत कोमल है, इनकी बाल रूप में पूजा होती है। जैसे हम छोटे बच्चे को बहुत कोमलता से गोद में लेते हैं, वैसे ही हमें अपने लड्डू गोपाल का इस तरह से स्नान कराना है। तो ये देखिए चंदन लगाने के बाद भगवान का ये अब जल से स्नान हो रहा है। और जो भी ये जल है, जो भी पंचामृत है, ये सब प्रसाद रूप में बटेगा। और इस अपने घर में, अपने घर की दीवारों पर भी थोड़ा छिड़केंगे, अपने घर में छिड़केंगे, अपने गमलों में डाल देंगे और अपना प्रसाद जो भी आपके अड़ोस पड़ोस में है उनको भी दे सकते हैं। ये भगवान के श्रृंगार का सामान है। दो तरह का मैंने इत्र लिया है, मुकुट रखा है और भगवान जी के माला श्रृंगार का सब सामान है, घर की चाबी भी रखी हुई है इसी में। तो ये देखिए प्रभु ने स्नान कर लिया, अब भगवान जी को हम श्रृंगार देंगे। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। वैसे कोई ही ऐसा होगा जिसको ये वीडियो अच्छी नहीं लगेगी। भगवान का श्रृंगार स्नान सबको अच्छा लगता है और ये तो मन मोहने हैं, ये तो मन मोह लेते हैं, ऐसा मन मोहते हैं ये तो कि कोई भी नहीं ऐसा होगा जिसको लड्डू गोपाल पसंद ना हो। हर कोई अपने पास रखना चाहता है। प्रभु मंजूर करता है सदा जब दिल से होती है, मगर मुश्किल तो ये है कि बात ये बड़ी मुश्किल से होती है। प्रभु का इस तरह से स्नान, प्रभु का इस तरह से प्राण प्रतिष्ठा करना, अपने घर में रखना, पूजा करना, ये हम हम अपनी मर्जी से नहीं करते हैं। ये बहुत मुश्किल से बात होती है जब उनकी आज्ञा होती है, वो स्वयं हमारे पास आते हैं। तो ये इत्र से मालिश दे रही हूँ भगवान को।
मैंने दो तरह का इत्र लिया है और एक केसर का है, एक गुलाब का है। आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी ले सकते हैं जो आप अपने प्रभु को इत्र देना चाहें। तो ये इत्र से मसाज हो रही है और ये मैं इस तरह से इत्र से मसाज रोज़ देती हूँ। एक टाइम, दोनों टाइम नहीं देती हूँ, बस एक ही टाइम देती हूँ जब स्नान कराती हूँ। बहुत लोग दो दो टाइम भी करते हैं, लेकिन जितनी सेवा आपसे हो जाए आप इतनी ही सेवा करें, मुझसे एक टाइम ही हो पाती है। ये लंगोट है, इस तरह से मैं कोरा कपड़ा जो होता है नया, उसकी मैं कॉटन की इस तरह से ये कपड़ा लेती हूँ और इस तरह से मैं आपको बहुत धीरे धीरे पहना के दिखा रही हूँ, जिससे कि जिनको नहीं आता है लंगोट इस तरह से पहनाना, वो पहना सकते हैं। मैं हमेशा से ही ऐसे ही लंगोट पहनाती हूँ। मैं वो जो मार्केट के बने हुए आती हैं वो सब नहीं लेती, मैं इसी तरह से पहनाती हूँ। और इसको चाहें तो आप नीचे नीचे पहना दीजिए, आप चाहें तो नीचे ऊपर दोनों तरफ अच्छे से इस तरह से लपेट सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि मैं किस तरह से पहना रही हूँ और ये मैं इतना धीरे इसीलिए पहना रही हूँ कि जिससे कि आप लोग सीख जाएँ। फिर बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं कि आ, हमने पहनाया तो हमसे नहीं हो पाया, तो आप दोबारा बता दीजिए। तो ये देखिए, ये इस तरह से मैं अपने लड्डू गोपाल को लंगोट पहना के और उसके बाद में फिर अब मैं इनको इनकी ड्रेस पहनाऊंगी। तो ये बहुत ही प्यारी ड्रेस है, ये मैंने ग्रीन और ऑरेंज में चूज़ की है और मैं पीली यूज़ नहीं की है क्योंकि दिन के हिसाब से बुधवार का दिन है, तो मैंने ये इसमें थोड़ा सा ऑरेंज भगवान को ये वाला कलर पसंद है और ये सूर्य भगवान का भी कलर है, ये हनुमान जी का भी कलर है, तो उस तरह से अब भगवान को पटका पहनाया है, कंगन पहना दूंगी।
वो जो सामने से आ रहा फेस नहीं। एकदम रुक गया कर जैसे पहना रही हूँ बस हल्का डाल के दिखा।
आप देख सकते हैं मेरे श्याम सुंदर के कंगन कितने सुंदर हैं और ये गिफ्ट में मिले हैं।
जूम करके।
अब ये देखिए पट्टी हटा दी है, इस पट्टी को हमें फेंकना नहीं है, इस पट्टी को भी हम रख लेंगे, बताऊंगी बाद में का क्या करना है। तो ये देखिए भगवान को जो हमने श्रृंगार दिया है तो सीधा डायरेक्ट हमने ऐसे नहीं देखा, पहले हमने भगवान को शीशा दिखाया है, दर्पण दिखाएंगे प्रभु को। और अब ये गुलाब के फूलों की माला है, आप कोई भी फूलों की माला ले सकते हैं और फूलों की माला नहीं भी है तो आप कोई ज़रूरी नहीं है, आपके जैसे अपने भाव हों। अब आप देखेंगे कि मैंने पगड़ी उल्टी क्यों पहनाई है। ये पगड़ी इतनी सुंदर है भगवान जी की, इतनी सुंदर पगड़ी है ये कि मैं जब इसको सीधा पहना रही थी तो भगवान इतने सुंदर लग रहे थे, कहीं मेरे लड्डू गोपाल को नज़र न लग जाए मेरे ठाकुर जी को, तो मैंने ये छिपा के पहनाई है। मैं बाद में इसको सीधा करूंगी। बहुत ही सुंदर लग रहे थे। अब मैं इनकी नज़र उतार दूंगी, इनकी बांसुरी भी इनको दे देंगे। आप देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं मेरे मनमोहन, ये मन मोहने वाले हैं। इनको सिंहासन दिया है, सिंहासन पर भी गुलाब के फूल लगाए हैं और खुशबू बहुत पसंद है मेरे लड्डू गोपाल को, तो खुशबू वाली चीज़ें लगाएंगे। और आप देख सकते हैं साथ ही साथ इन्होंने ये सब आप देख सकते हैं मतलब साथ ही साथ इन्होंने टीका वीका सब हटा दिया। तो अब हवन करेंगे, श्रृंगार के बाद हवन की बारी आई है। घर में जितने भी मेंबर हों सब साथ बैठकर हवन करें और अगर आपके अड़ोस पड़ोस भी आ सकते हैं आप उनको भी बुला सकते हैं। हवन सामग्री जो मैंने ली है, मैंने हवन सामग्री की वीडियो डाल रखी है अपने मेरे चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको हवन सामग्री बनाने की विधि मिलेगी। तो मैंने इसमें जो अन्न में जो भगवान जी को रखा था वो अन्न भी मैंने इसमें दो मुट्ठी मिला दिया है, यानी कि उसमें सात तरह के अनाज थे, तो वो भी सामग्री में मिला देंगे। और आती है आरती की। तो आप लोग कहेंगे कि आपने पहले भोग नहीं लगाया, पहले आप आरती दे रही हैं, तो लड्डू गोपाल को पहले भोग दिया जाता है फिर आरती होती है। लेकिन मैं प्राण प्रतिष्ठा कर रही हूँ, मुझे सभी देवताओं की आरती करनी है, तो मैं सबसे पहले आरती करूँगी, उसके बाद ही मैं प्रभु का भोग रखूँगी। हाँ, आज के दिन मैं ऐसा करूँगी, बाकी डेली हमें ऐसे करना चाहिए, पहले हम भोग रखेंगे, आरती बाद में देंगे। तो ये देखिए, ये हम कलश की आरती करेंगे, दीप की आरती करेंगे, नवग्रह की आरती करेंगे, अपने लड्डू गोपाल की करेंगे और जो नीचे हमारा हवन रखा हुआ है यहाँ पर हवन कुंड, हम उसकी भी आरती करेंगे। तो इस तरह भगवान जी की आप कोई भी आरती गा सकते हैं। मैंने जो आरती गाई थी वो मैंने इसमें से आवाज़ हटा दी है क्योंकि वो फिर बहुत लंबी वीडियो हो जाती। तो आरती मैंने ओम जय जगदीश वाली की है और आर लड्डू गोपाल की आरती की है। तो ये देख सकते हैं, अब नवग्रह की मैं आरती कर रही हूँ। इस तरह से हम अपने सभी भगवान की आरती कर लेंगे। और आरती करने के बाद राई से, एक मुट्ठी राई से मैंने अपने भगवान की राई नमक से नज़र उतारी थी, उसको मैंने उतारने के बाद फ्लश कर दिया था राई को कि मेरे प्रभु को आ, मतलब उसमें सिंक में ही मैंने पानी में डाल दिया था जिससे कि मेरे भगवान को नज़र ना लगे। तो इनको बहुत जल्दी नज़र लग जाती है। अब हम पुष्पांजलि देंगे भगवान को। पुष्पांजलि के बाद प्रभु को हम भोग रखेंगे। तो भोग में आप देख सकते हैं कि मैंने कच्चा दूध रखा है, दूध उबाल के रखा है, इसे अधौटा कहते हैं। दूध को उबाल उबाल के आधा कर लिया था, इसको अधौटा कहते हैं। तो बाल गोपाल को, हमारे बांके बिहारी को अधौटा बहुत पसंद है। आप कभी अगर मथुरा जाएंगे तो आपको वहाँ पता चलेगा कि भगवान को अधौटा का भोग लगाया जाता है। और मक्खन मिश्री रखा हुआ है, मेवा है, फल हैं, तो हम नवग्रह को भी भोग लगा देंगे, कलश देवता को भोग लगाएंगे, गणेश भगवान को लगाएंगे। और अब मैं भगवान की ये आरती उतार, ये नज़र उतारूंगी। ये हम भगवान की, जैसे हम अपने बच्चों की नज़र उतारते हैं उसी तरह से पैसों से नज़र उतार के ही पैसे किसी को दे देंगे। तो आप कितने भी पैसे ले सकते हैं, जितनी आपकी मर्जी हो। और इस तरह से फिर आप अपने भगवान की सेवा चालू कर दीजिए। अब ये आप पर डिपेंड करता है आप कितनी बार भोग लगाएंगे, उनको सुलाएंगे या उनको इसी तरह से जैसे भी आप चाहें, आप अपने भगवान की सेवा किस तरह देना चाहें, भगवान ऐसे ही सेवा को स्वीकार कर लेते हैं। ये नहीं ज़रूरी कि आप वो ऐसे करते हैं तो हमें भी ऐसा करना है, ऐसा नहीं है। और आप जितनी भी पूजा, जितनी देर ये पूजा चलेगी इतनी देर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहें। आज मेरी गीता भी पूरी हो गई है, सवा लाख के जाप भी पूरे हो गए हैं, हवन भी हो गया है। तो मैंने इस तरह से प्राण प्रतिष्ठा करी और ये भगवान के लिए रबड़ी बनाई।
थोड़ा गाढ़ी हो गई है, सर्दी का मौसम था तो इस तरह से आप अपने भगवान को भोग लगाएं, आप अपने भगवान को इस तरह से मंदिर में रखें। आपकी मर्जी है, आप मंदिर में रखना चाहें, आप बेडरूम में रखना चाहें, लिविंग रूम में रखना चाहें, जहां आप चाहें भगवान को रख सकते हैं। और इस तरह से आपको भगवान का डेली भोग लगाना है, डेली पूजा करनी है। और ये जितना भी सब सामान है इसको विसर्जित कर देंगे और गाय को देंगे, प्रसाद बांटेंगे। और जो नवग्रह मैंने दाल चावल से बनाए थे वो मैं हमारे यहाँ इधर कहीं वो रहते हैं जो शनिदेव का तेल लेने आते हैं इस तरह के लोग, तो मैं उनको दे आती हूँ, वो खिचड़ी बना लेते हैं। तो मैं हमेशा इस तरह से ही दाल चावल से ही नवग्रह बनाती हूँ, जिससे कि ये किसी के काम आ जाते हैं, वो खिचड़ी बनाकर खा लेते हैं। अगर हम रंगीन चावल से बनाते हैं तो फिर वो रंगीन चावल यूज़ नहीं करते हैं। तो इस तरह से अगर आप भी नवग्रह बनाएं तो दाल चावल से ही बनाएं। तो ये देखिए आपको पूजा कैसी लगी, प्राण प्रतिष्ठा की, आपको वीडियो कैसे लगे, सारे वीडियो ज़रूर देखिएगा। और जो भी अब इसमें मेरे से कोई कमी रह गई है तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा, क्योंकि पूजा प्रेम और भाव जाती है। जो मैंने अपना प्रेम था, जो अपना भाव था, वो प्रभु के प्रति मैंने समर्पित किया है। तो वीडियो को मैं ही समाप्त करूंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। और मेरे लड्डू गोपाल को नज़र के लिए है, मेरे सारे व्यूअर्स के लिए है, मेरे सारे सब्सक्राइबर के लिए है। ये आरती भी आप सबको मैं दूंगी। लड्डू गोपाल आप सबकी मनोकामना पूरी करें, आप सबकी इच्छाओं को पूरा करें और आपके घर भी आएँ, आप भी उनसे इतना प्यार पाएँ और आप भी उनको इतनी सेवा दें। तो आप सबको लड्डू गोपाल का बहुत बहुत सारा ढेर सारा आशीर्वाद और प्यार। टिल then bye bye, जय माता दी। फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर बने रहिएगा। फिर लड्डू गोपाल का मॉर्निंग रूटीन और आपको night routine, evening routine, winter routine, summer routine मैं आपको सारे वीडियो आपको दूंगी, तो आप ये ज़रूर देखिएगा। और ये प्रसाद आप सब लोगों के लिए प्रसाद ले लीजिए आप लोग, ये मेरे सारे व्यूअर्स के लिए प्रसाद है। तो आप लोगों को भी प्राण प्रतिष्ठा का प्रसाद ज़रूर लेना है, क्योंकि आप लोगों ने रोज़ पूजा में भाग लिया है, इसमें आपने भी भगवान की पूजा देखी है, तो आप सबका भी प्रसाद बनता है। आरती भी आप ले लीजिए। और अब वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। तो इसमें हमारे जब हवन हुआ था तो हमने एक घंटे का कीर्तन भी किया था। मैंने उसको स्किप कर दिया है क्योंकि फिर भजन और ये सब सुनने में फिर बहुत लंबा वीडियो हो जाता। तो हमने भगवान जी के भजन गाए थे, बधाई गाए थे। आप चाहें तो बधाई गा सकते हैं और बधाई की वीडियो आप कहेंगे तो मैं डाल दूंगी मेरे चैनल पर। बहुत सारे भजन, कीर्तन, डांस, ये सब की वीडियो आपको मिलेंगी। बहुत भजन हैं और जच्चा गीत, बरना गीत, शादी के गीत चैनल पर आपको सब मिलेंगे। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और इसी तरह से अच्छे अच्छे पूजा पाठ, रीति रिवाज के वीडियो मेरे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। टिल then bye bye, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय माता दी।